आज हम पढ़ेंगे एक स्टोरी जिसका टाइटल है यानि वो लड़की जिसने पूछा क्यूं? यानि उसने सवाल किया चलिए मिलकर पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं पार्ट वान इन दोस टाइम्स दे लिवड गर्ल उस जमाने में एक लड़की रहती थी वो थोड़ी मुक्तलिफ थी उसके दिमाग में हमेशा बहुत से सवाल रहते थे जब वो छोटी थी तो उसके अम्मी ये चाहती थी के वो खाना पकाना सीख ले उस लड़की ने अपनी माँ से पूछा के मुझे खाना पकाना क्यूं सीखना चाहिए उसकी माँ ने कहा ताके तुम जब भी ज़रूरत पड़े तो खुद को खिला सको लड़की ने कहा ठीक है और उसने खाना पकाना सीख लिया कुछ हरसे बाद उसकी माँ ने उसको घर का काम सिखाना चाहा रड़की ने एक मरतबा फिर पूछा क्यूं जो शखस अपना काम खुद कर सके उसको किसी की मदद ना लेनी पड़े तो उसकी माँ ने कहा घर का काम सीखने के हवाले से ताके तुम सेफ डिपेंड़न बन सको तुम्हें किसी की मदद लेने की ज़रूरत ना पड़े लड़की ने कहा ठीक है और उसने घर के काम सीख लिये तेन वान ड़े हर पैरेंटस तोल हर दे विल बे मैरिंग अर उसकी शादी कर देंगे She asked why, उसने पूछा क्यों Because all girls get married at this age, said the parents क्योंकि सब लड़कियां इस उमर में शादी कर लेती हैं उसके माबाप ने कहा Everyone does and so should I Sab ऐसा करती है, तो मुझे भी ऐसा करना होगा That's not a good reason ये कोई अच्छा जवाज नहीं है, ये कोई अच्छी वजा नहीं है I am not going to get married, मैं शादी नहीं करूंगी The girl's determination surprised her parents Determination, पकका इरादा लड़की के पकके इरादे ने उसके वालदैन को हरान कर दिया Other parents could have forced the girl into marriage, but her parents didn't कोई और parents होते, तो वो उस लड़की की जबदस्ती शादी करवाते लेकिन उसके parents ने ऐसा नहीं किया So now the girl had enough time in hands तो अब उस लड़की के पास काफी फारिग वक्त था As her father was a teacher, जैसे के उसके father teacher थे She joined her father's academy, तो उसने अपने अबू की academy जॉइन कर ली यानि उसमें दाखला ले लिया There she learned several hymns and their meanings खुदा की तारीफ के लिए जो नजन लिखी जाती है, उसे hym कहते है तो उस academy में उसने बहुत सी hymns और उनका मतलब सीखा She asked her questions and learned even more वो अपने सवाल भी पूछती रही और उसने और भी बहुत कुछ सीखा Soon, she surpassed her father in knowledge और बहुत जल्दी इल्म के लिहाज से अपने father से भी आगे निकल गई Surpass करना, आगे निकल जाना Part 2 One day an invitation arrived एक देन एक दावत नाम आया Invitation, दावत नाम It was from the king ये बाच्छा की तरफ से था The invitation was for the brightest scholar in the academy ये invitation उस academy के सबसे जहीन तालबलम के लिए था As it happened, the king wanted to compile all the knowledge in the universe into books ऐसा हुआ के बाच्छा सारी दुनिया के इल्म को बुक्स में जमा करना चाहता था Compile करना, जमा करना To get the inputs, he had invited scholars and philosophers from all over the world Inputs यानि मालूमात, philosophers, फलसिफे के माहिर मालूमात हासिल करने के लिए बाच्छा ने दुनिया भर से Scholars यानि आलमों और philosophers को invite किया जो किसी खास मजमून में specialized करते हैं, उन्हें scholars कहते हैं, इसके इलावा University से तालीम हासिल करने वाले तालेबलमों को भी scholar कहा जाता है There was a discussion in the academy about who to send for this conference Conference यानि इजलास जिसमें important बातों को discuss किया जाता है और कुछ problems के solutions वगरा निकाले जाते हैं तो academy में इस बार में बातचीत होने लगी कि किसे उस conference में भेजा जाएगा After a lot of thought, they all agreed that the girl was the brightest scholar in the academy बहुत जादा सोचने के बाद सबने इस बात पर इतफाक किया कि वो लड़की उस academy की सबसे जहीन scholar थी So the girl was sent to the conference लहाजा उस लड़की को उस conference में भेज दिया गया When the girl reached the conference venue माफ कीजिए का When the girl reached the conference venue She was taken aback by the Granger Venue कहते हैं मकाम या जगा जैसे के conference जिस जगा हो रही थी वो उसका venue था Taken aback दंग रह जाना, हैरान रह जाना Granger, अजमत या शानो शौकत यानि वो लड़की जब उस conference में पहुंची तो उसकी शानो शौकत को देखकर वो हैरान रह गई She noticed a large number of men but hardly any women among the delegates Delegates यानि नमाइंदे जैसे के हकूमत के नमाइंदे होते हैं यानि हकूमत की तरफ से जो लोग conference वगहरे में शामिल होते हैं उसने ये बात नोट की कि जो नमाइंदे वहां मौझूदे थे उन में से ज़्यादात तादात जो है वो मर्दों की थी जबके औरते ना होने के बराबर थी She climbed this stage to take her seat वो अपनी जगह पर बैठने के लिए stage पर चड़ी Suddenly there was a huge uproar Huge uproar यानि बहुत उंचा शोर Suddenly there was huge uproar People in the audience were staring at her जो लोग किसी प्रोग्राम को देखने या सुनने के लिए आये होते हैं उन्हें audience कहते हैं तो इचानक बहुत उंचा शोर उठा audience में से लोग उसे घूर रहे थे A woman Who thinks she can sit on the scholars panel Panel लोगों का group जिसे मश्वरे के लिए चुना जाता है तो किसी ने ये कहा कि एक औरत किस के ख्याल में ये scholars के पैनल में बैठ सकती है Preposterous screamed someone Preposterous यानि एहमकाना या उट पटांग सी बात उसके लिए preposterous का लवस इस्तमाल किया जाता है तो कोई चिलाया कि ये कितनी एहमकाना बात है Look at her clothes, so provoking Provoking यानि जो अच्छा ना समझा जाए तो किसी ने ये कहा कि इसके कपरों की तरफ देखो ये अच्छे मालूम नहीं होते यानि इसने ठीक लिबास नहीं पहना हुआ यानि ऐसा लिबास इसे लोगों के दरमयान नहीं पहना चाहिए I don't think she is female of good repetition मेरे खियाल में इस जो लड़की है इसकी शोहरत अच्छी नहीं है Declared another यानि एक और आदमी ने ऐलान किया Stop her, it's a sin against God इसे रोको ये खुदा के खिलाफ गुना है यानि खुदा के हुकम के खिलाफ है माफ की जगा, यहां एक मिस्प्रिंट था जिसे दरुस्ट कर दिया गया है Small G की जगा यहां Capital G का इस्तमाल दरुस्ट है Everybody looked at the king for a solution हर कोई इस मसले के हल के लिए बाचा की तरफ देखने लगा The king pondered for a moment बाचा ने कुछ देर सोचा, पॉंडर करना यानि सोचना Girl, there is some misunderstanding फिर उसने लड़की को मखातिब करते के का कि ऐ लड़की, कोई गलत फैमी हुई है A woman can't sit on the scholar's panel unless she is accompanied by a man एक औरत scholar's के पैनल में नहीं बैच सकती जब तक के उसके साथ कोई आदमी ना हो Pardon me, your grace But I was invited to join the discussion, said the girl Pardon me, यानि माफ कीजिएगा, your grace बाचा को अदब के साथ मखातिब करने के लिए इज़त माब वगारा जो कहा जाता है इसे English में your grace कहते है तो लड़की ने बाचा को मकातिब करते हुए कहा कि लेकिन मैं मुझे तो इस discussion या बाचीत में शामिल होने के लिए invite किया गया था I don't remember inviting you, said the king बाचा ने कहा कि मुझे याद नहीं है कि मैंने तुम्हें कब invite किया था You send the invitation for the brightest scholar in my academy तो फिर लड़की ने जवाब दिया कि आपने invitation भेजा था मेरी academy में सबसे जहीन scholar के लिए I am the brightest in my academy, the girl replied तो उस लड़की ने जवाब दिया कि मैं अपनी academy में सबसे ज़्यादा जहीन हूँ On the invitation, there was nothing about only male scholars being allowed answer the girl तो लड़की ने जवाब में ये कहा कि उस दावत नामे पर कहीं भी ये नहीं लिखा था कि सिर्व मर्द scholars को ही उसमें शामिल होने की अजाज़त है The king gave little chuckle चकल दभी हुई आवाज में हसना तो बाच्छा हलका सा हसा You have made a good point यानि तुमने एक अच्छा नुकता बताया है I have no objection, said the king मुझे कोई अतराज नहीं है, बाच्छा ने कहा But I don't think a woman can join the discussion murmured one of the women in the audience लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस discussion में कोई औरत शामिल हो सकती है Audience में से एक औरत बुरबुराई Why? asked the girl क्यों? उस लड़की ने पूछा You will not feel comfortable around so many men, answered another woman इतने सारे मर्दों में तुम्हें अच्छा महसूस नहीं होगा एक और औरत ने जवाब दिया I have no problem, my focus is on my work, not men मुझे कोई मसला नहीं है, मेरा ध्यान मेरे काम पर है, मर्दों पर नहीं You don't have to do this, you are not bad looking You can marry some wealthy gentleman, advised one elder तुम्हें ये सब करने की जुरूरत नहीं है तुम बद्शकल नहीं हो, तुम किसी अमीर आदमी से शादी कर सकती हो एक बड़ी उमर की औरत ने मश्वरा दिया The girl ignored him Advised one elder यानि बड़ी उमर के मर्द ने, किसी बड़ी उमर के आदमी ने ये मश्वरा दिया The girl ignored him और लड़की ने उसको नजर अंदास कर दिया उसका कोई जवाब न दिया Story के next part को अगली वीडियो में पढ़ेंगे आप इस वीडियो को replay कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए